खोलापुरी गेट पुली स्टेशन हद अंतरगत आने वाले आकोली परिसर में दोपहर तीन बजे के आसपास नागरिकों का जमगट सा जमा हुआ था इसका विशेश कारण ये था के आकोली परिसर के शमशाम भुमी के पास में यादो नामक व्यत्ती के खेत की पक्टंडी पर एक सिर्कटी लाश पड़ी हुई थी जिसे देखने के लिए आसपास के परिसर के सैकलो नागरिक महा पर मौझूद थे इस घटना की जानकारी तुरंथ ही कुलापुरी गेट पुली स्टेशन को दी गई तो पुली स्टेशन के वरिष्ट्य पुली स्टेशन का दल भी तुरं घटना इस्टल पर पहुँचा गटना इस्टल पहुशने के पश्चार पंचनामे की एवं जाच परकिरिया की शु परिसर में मौझूद थे गट्ना के संदर में ऐसा अनुमान व्यक्त किया जा रहा है कि ये गट्ना जिस परिसर में हुई उस परिसर का आदिय से ज्याधा हिस्सा लगबग सुन्सान पड़ा रहता है। पकडंडी के किनारे पड़े रहने वाली सिर्कटी लाश की जानकारी दोपहर तीन बड़े तक उजागर हुई पंचनामी की कारवाई के दोरान पुलिस ने लाश के आसपास से सतुर्जे सा धारदार हत्यार भी बरामत किया साथी लाश के पास से चश्मा सही चपपल जैसे साहीत बरामत हुए आरूपी की तलाश के लिए पुलिस डॉग को भी घटना इस्तल पर बुलाया गया था पुलिस डॉग ने सभी साहीतों को सूंग कर जाच के लिए दोर लगाई और पुलिस का डॉग देशी दारूद की दुकान की और दोर लगाने के बाद कुछ दूरी पर रुख गया इसके चलते पुलिस को फिलाल इस मामले में कोई भी महतोपूर्ण सुराक हाथ नहीं लग पाया है ऐसे में पुलिस के सामने सबसे बड़ी गुत्ती यह है कि मुर्तक की पैशान कैसे होंगी और पुलिस इस मामले में तहे तक जाने के लिए परियास करती वी नजर आ रही है फिलाल इस वेक्ति को किसने और क्यों मौत के घाट उतारा साथ ही मुर्तक का सिर काट कर कहा ले जाया गया उस कटे हुए सिर को बरामत करने के बाद ही पुलीस के लिए ये सारी चीजे महतुपुन मारी जा रही है ऐसे में पुलीस इस मामले की गुत्ती सुल जाने के लिए तमाम अवश्यक परियास कर रही है लेकिन इस घटना के चलते जहां एक और संपुन आकूली परिसर सहीद अमरौती में चर्चाओ का बाजार गर्म है कि आखिर अमरौती शहर में जिर्म के घटनाए कम क्यों नहीं हो रही है अब दिखना यह है कि पुलिस इस संदर्ब में कितने जल्दी इस सिर्कटी लाश के हत्यारे को पकड़ने में काम्याभी हसिल करती है शोयव खान विधर्ब न्यूस अमरौती